glowofphysics में आप सबका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है ENERGY LOSSESINtransformer, transformer में ऊर्जा हानियाँ। बच्चों, इससे पहले बच्चों जो है मैंने आपको जो है transformer की दक्षता बताई थी। हमने उसमें देखा था कि जितना इनपुट हम दे रहे हैं उतना आउटपुट हमको नहीं मिल रहा है, अर्थात जितनी एनर्जी हम प्राइमरी कॉइल को दे रहे हैं द्वितीयक कॉइल से जो है उतनी एनर्जी उतनी पावर हमको नहीं मिल रही है। इसका मतलब जो है कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हमारे transformer में ज़रूर है, जिन्हें कि हम पूर्णतया टाल नहीं सकते हैं। ठीक है बच्चों, उनको कम कर सकते हैं लेकिन उनको टाल नहीं सकते हैं बच्चों। ठीक है बच्चों, अब जो है पहली जो प्रकार की जो है इसमें है transformer में, वो है तांबे की, तांबे में हानि। अब बच्चों ये थोड़ा सा थ्योरेटिकल है, अब आपको इसमें ध्यान, ध्यान देना पड़ेगा बच्चों। तांबे में हानि, ठीक है बच्चों, तांबे में हानि, कॉपर लॉस। अब बच्चों आप ही से मैं एक प्रश्न पूछता हूं कि transformer में कॉपर कहाँ पर है, बताओ बच्चों, आप बताओ। चलो बच्चों, आप जो हैं ऑनलाइन मीडियम से पढ़ रहे हैं, इसका मतलब आप मेरे सामने तो नहीं हैं, लेकिन मुझे हमेशा ये लगता है कि आप मेरे सामने हैं और मैं आपसे क्वेश्चन पूछ रहा हूं। आपको ये उत्तर देना बच्चों, जब भी आप मेरी वीडियो देखेंगे तो अपने से आप जो है इस उत्तर को ज़रूर निकलवाना कि तांबा कहाँ है transformer में और उसकी हानि कैसे हो रही है बच्चों। तो बच्चों आप इसका जवाब ज़रूर देंगे। देखो बच्चों, transformer की जो कॉयल है बच्चों वो किसकी बनी है, तांबे की बनी हुई है बच्चों। तो कहीं ना कहीं जो है उसमें क्या हो रहा है, एनर्जी लॉस हो रही है बच्चों। तो ये किस प्रकार से हो रही है इसको आपको मैं आपको बताता हूं बच्चों। जब प्राथमिक तथा द्वितीयक कुंडलियों में, जब प्राथमिक तथा द्वितीयक कुंडलियों में प्राथमिक और जो द्वितीयक कुंडलियों में क्या करते हैं, धारा प्रवाहित करते हैं, धारा प्रवाहित करते हैं। हाँ, तो, तो कुछ ऊर्जा तांबे के जो फेरे हैं, तांबे के फेरों में, तांबे के फेरों में ऊर्जा के रूप में व्यय हो जाता है, रूप में व्यय हो जाता है। ठीक है बच्चों, अब क्या होगा बच्चों कि उनमें करंट फ्लो हो रही है। ये देखो बच्चों, हमारे पास जो है एक फॉर्मूला है बच्चों, W इज इक्वल टू, जो ऊर्जा का जो फॉर्मूला है, कितनी ऊर्जा होगी, कितनी ऊर्जा लॉस होगी, ये देखो बच्चों आई स्क्वायर आर टी, ये देखो इतनी ऊर्जा लॉस होगी और यही ऊर्जा ऊष्मा में बदलेगी बच्चों। अब उनमें करंट फ्लो हो रही है, इधर देखो बच्चों, उनमें करंट फ्लो हो रही है और उनका रेजिस्टेंस भी होगा बच्चों। कुंडली का रेजिस्टेंस बिल्कुल नगण्य नहीं होता है, ठीक है बच्चों, प्रतिरोध तो होगा ही, तो क्या होगा, करंट भी उसमें बह रही है, तो क्या होगा, इस करंट के बहने के कारण, बार बार बहने के कारण क्या होगा, और इसमें प्रतिरोध, कुछ प्रतिरोध होने के कारण क्या होगा बच्चों कि वो कुंडलियाँ क्या हो जाएंगी, गर्म हो जाएंगे बच्चों, अर्थात वो ऊष्मा के रूप में। अब ऊष्मा कितनी हो जाएगी बच्चों, ऊष्मा कितनी हो जाएगी, I square R T by four point two. ठीक है बच्चों, ये कैलोरी और जूल में संबंध है बच्चों। इतनी ऊर्जा जो है उनमें क्षय हो जा रही है बच्चों। तो पहला है तांबे में हानि, कॉपर लॉस, ठीक है बच्चों। और दूसरा है भंवर धाराओं में हानि, ये बहुत ही महत्वपूर्ण, दूसरा वाला बहुत ही महत्वपूर्ण है, भंवर धाराओं में हानि, भंवर धाराओं, भंवर धाराओं में हानि, ठीक है बच्चों। Eddy current loss, eddy current loss, ठीक है बच्चों। और बच्चों ये तो न जाने कितनी बार जो है मैंने आपको इस चैप्टर में इतनी वीडियो बना दी है और बार-बार आपको बताया बच्चों, हो क्या रहा है transformer में, क्या हो रहा है बच्चों कि हमने transformer की जो कोयल है, जो क्रोड है, कोयल नहीं बच्चों क्रोड है, उसको हमने क्या कर दिया, एक पूरी लोहे की क्रोड हम नहीं बना रहे हैं बच्चों। हम भी कोशिश कर रहे हैं, कोशिश ये कर रहे हैं कि क्या हो जाए कि ये भंवर धाराएं उत्पन्न न हो। तो हम ये पूरी क्रोड है, ये पूरी क्रोड है बच्चों, ये पूरी क्रोड अगर हम, ये पूरी क्रोड जो है बच्चों अगर हम इसमें लगाते तो क्या होता है, इसमें प्रबल रूप से जो है भंवर धाराएं उत्पन्न होती और ज़्यादा जो है क्या होता है, ऊष्मा का लॉस होता है। अब हम क्या कर रहे हैं, पटलित कर रहे हैं इस प्रकार से, इसको क्या कर रहे हैं, पटलित कर रहे हैं बच्चों। इनको अलग-अलग जोड़ रहे हैं, जो जो लोहे के जो पट्टे हैं उनको अलग-अलग जो है जोड़ रहे हैं और उनके बीच में जगह भी छोड़ दे रहे हैं, जिससे कि भंवर धाराएं क्या हों, प्रबल न हो। तो अब इनके लिए रास्ता कम हो जाता है और ये जो है क्या होता है, रास्ता कम होने के बाद जो है क्या हो जाएगा बच्चों, इसमें जो है उतनी ऊष्मा की हानि नहीं होगी, फिर भी क्या होगी, ऊष्मा की हानि होगी। ये पटलित है बच्चों, पटलित, पटलित क्रोड है ये, ठीक है बच्चों। और ये सामान्य क्रोड है, पूरी क्रोड है। इसमें ऊर्जा लॉस क्या होगी, कम होगी, लेकिन होगी। इसमें ऊर्जा क्षय, ऊर्जा क्षय अधिक होगा और इसमें ऊर्जा क्षय क्या होगा, ऊर्जा क्षय कम होगा। कम होगा तो होगा तो होना तो है ही ना, ठीक है बच्चों। इसलिए जो है बच्चों हम, हम जो है कम कर सकते हैं, लेकिन हम पूर्ण रूप से जो है इन त्रुटियों को दूर नहीं कर सकते हैं, ठीक है बच्चों। ये हो गया बच्चों। अब जो है फ्लक्स हानि, तीसरा है फ्लक्स हानि। बच्चों मैं आपको मेन मेन आपको बता देता हूँ, ठीक है, आप इसमें ध्यान देंगे। फ्लक्स हानि, अब फ्लक्स में कहाँ हानि हो रही है, फ्लक्स लॉसेस, ठीक है बच्चों। अब फ्लक्स में कहाँ लॉस हो रहा है आपको ये जानना है बच्चों। हाँ बच्चों, अब जो है प्राथमिक और द्वितीयक कुंडली का जो युग्मन है, कपलिंग है, वो अच्छे ढंग से नहीं होती है, परफेक्ट नहीं होती है। तो क्या होगा बच्चों, जो प्राथमिक कुंडली का जो फ्लक्स है वो पूरा का पूरा द्वितीय कुंडली में नहा नहीं जा पाएगा, और अगर वो फ्लक्स नहीं जा पाएगा बच्चों तो क्या हो जाएगा, उसमें एनर्जी लॉस हो जाएगी, क्योंकि ई बराबर क्या होता है, minus N delta phi upon delta T. तो वो फाई के प्रोपोर्शनल हो रहा है, डेल्टा फाई के प्रोपोर्शनल हो रहा है, ठीक है बच्चों। तो क्या हो रहा है, प्राथमिक तथा यदि प्राथमिक, यदि प्राथमिक तथा द्वितीयक कुंडलियों का का युग्मन, कपलिंग जिसको कहेंगे बच्चों आप, कपलिंग पूर्ण नहीं होगा, पूर्ण रूप से नहीं होगा, पूर्ण रूप से या परफेक्ट कहते हैं जिसको, और परफेक्ट कोई होता भी नहीं है, परफेक्ट पूर्ण रूप। यदि प्राथमिक तथा द्वितीयक कुंडलियों का युग्मन पूर्ण रूप से नहीं होता, नहीं होता तो प्राथमिक, प्राथमिक कुंडली का संपूर्ण फ्लक्स, संपूर्ण फ्लक्स द्वितीयक, तो ये देखो बच्चों, सॉरी बच्चों, ये देखिए, यदि प्राथमिक तथा द्वितीयक कुंडली का युग्मन पूर्ण रूप से परफेक्ट नहीं होता तो प्राथमिक कुंडली का संपूर्ण फ्लक्स द्वितीय कुंडली में नहीं पड़ता है, कुंडली में नहीं आता है, और इससे क्या हो जाएगा, फ्लक्स में हानि हो जाएगी, और फ्लक्स में हानि होने के कारण क्या हो जाएगा, ऊर्जा में भी क्या हो जाएगी बच्चों, हानि हो जाएगी। ठीक है बच्चों, तो बच्चों ये मेन मेन जो है मैंने आपको ये बता दिए हैं। ठीक है बच्चों, इसके बाद जो है बच्चों इसमें जो है ये मेन आपको बता दिए हैं। इसके बाद जो है शैथल्य शिथिल्य हानि होती है, हेस्टिस लॉस होता है बच्चों। इसमें होता क्या है बच्चों कि आपकी, बच्चों मैं इसको लिख नहीं रहा हूँ, इसमें होता क्या है, जो है हेस्टिस लॉस होता है बच्चों, जो शैथिल्य हानि होती है, इसमें क्या होता है कि जो लोहे की क्रोड है वो बार बार चुंबकित हो रही है और विचुंबकित हो रही है। कभी जो है वो क्या हो रहा है, एक आधे चक्र में जो है एक दिशा में मैग्नेटाइज हो रहा है, फिर दूसरी दिशा, दूसरे अर्ध चक्र में दूसरी दिशा में मैग्नेटाइज हो रहा है, और कभी जो है क्या हो जा रहा है, जीरो हो जा रहा है। तो इस प्रकार से क्या हो जा रहा है बच्चों, इस प्रकार से जो है क्या हो जा रहा है, चुंबकित और विचुंबकित होने की प्रक्रिया में वो कुछ ऊर्जा को ऊष्मा के रूप में ले, ले, ले रहा है बच्चों। समझ रहे हैं ना बच्चों, जो शैथिल्य, शैथिल्य हानि है उसमें क्या हो रहा है बच्चों, उसमें क्या हो रहा है कि चुंबकन और जो क्रोड़ है, ठीक है बच्चों, प्रत्येक चक्र में जो है क्या हो रही है, कभी चुंबकित हो रही है, कभी भी चुंबकित हो रही है। इस प्रक्रिया में ऊर्जा लगेगी, कितने लगेगी बेटा, बच्चों कोई प्रोसेस अगर हो रही है, ठीक है बच्चों, आप नल को बंद कर रहे हैं, खोल रहे हैं, बंद कर रहे हैं, खोल रहे हैं, तो बच्चों आपको हाथ से तो घुमाना पड़ेगा, ऊर्जा देनी पड़ेगी बच्चों आपको। तो इस प्रकार से चुंबकित और विचुंबकित होने में जो ऊर्जा हम दे रहे हैं वो ऊष्मा में बदल जा रही है, और इससे भी जो है क्या हो जा रहा है, क्या हो जा रहा है, transformer की इफिशियंसी कम हो जा रही है बच्चों। तो बच्चों बहुत बहुत धन्यवाद, आप जो है इनको अच्छे ढंग से देखेंगे बच्चों, और मैंने ये नोट्स के रूप में आपको बता दिए बच्चों। बहुत बहुत धन्यवाद बच्चों।